चुनाव आयोग की ओर से शुक्रवार को पांच राज्यों में विधानसभा चुनाव की तारीखों के ऐलान के बाद सियासी बयानबाजी तेज हो गई है। कुछ पार्टियों ने तो चुनाव कार्यक्रम को लेकर ही सवाल उठा दिए हैं। आपको बता दें कि ममता बनर्जी ने सवाल किया कि जब तीन राज्यों में एक चरण में और असम में तीन चरण में चुनाव कराया जा रहा है तो बंगाल में आठ चरणों में चुनाव कराने का फैसला क्यों लिया गया। उन्होंने कहा कि एक ही जिले में दो तीन चरणों में चुनाव क्यों कराए जा रहे हैं, ये भाजपा ने जानबूझकर करवाया है। ममता बनर्जी ने कहा कि केंद्रीय गृह मंत्री अपनी ताकत का गलत इस्तेमाल कर रहे हैं, लेकिन भाजपा को बंगाल की जनता जवाब देगी। उन्होंने कहा कि खेल जारी है, हम खेलेंगे और जीतेंगे। बता दें कि विधानसभा चुनाव की तारीखों के ऐलान पर कांग्रेस नेता गुलाम नबी आजाद ने कहा कि कांग्रेस डट के मुकाबला करेगी। उन्होंने कहा कि हम पांचों राज्यों में चुनाव लड़ेंगे और अच्छा करेंगे। हमारा प्रयास होगा कि कांग्रेस की विजय हो जाए। इधर भाकपा के महासचिव दीपांकर भट्टाचार्य ने नंबर गेम पर सवाल उठाए हैं। उन्होंने एक ट्वीट में कहा कि चेन्नई में पांच दिनों का टेस्ट मैच अहमदाबाद में दो दिनों का रह गया है। तमिलनाडु में एक दिन में होने वाला चुनाव पश्चिम बंगाल में आठ चरणों तक खिंच गया है। क्या आप में से कोई इस नंबर गेम के बारे में बता सकता है? वहीं कांग्रेस नेता और महाराष्ट्र के पूर्व मुख्यमंत्री पृथ्वीराज चव्हाण ने पूछा कि क्या कोई कुटिल योजना है? उन्होंने पूछा कि अगर केरल 140, तमिलनाडु 234 और पुदुचेरी 30 पर चुनाव एक चरण में कराए जा सकते हैं, तो असम 126 और पश्चिम बंगाल दो सौ चौरानवे के लिए सात आठ चरणों की क्या जरूरत है? क्या कोई कुटिल योजना है? कांग्रेस के वरिष्ठ नेता तारिक अनवर ने आरोप लगाया कि चुनाव आयोग ने भाजपा का सहयोग करने का प्रयास किया है। अनवर ने कहा कि मेरा मानना है कि ये जानबूझकर किया गया है और चुनाव आयोग ने भाजपा का सहयोग करने का प्रयास किया है। उन्होंने कहा कि उन्हें लगता है कि इससे उन्हें सहयोग मिलेगा, लेकिन ऐसा नहीं है। जितना मैं बंगाल के लोगों को जानता हूं, वे आंदोलनकारी प्रकृति के हैं। वे कुछ समय के लिए विचलित हो सकते हैं, लेकिन बंगाल बंगाल है। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने कहा कि हमने पश्चिम बंगाल में हाईवे बनाने के लिए बहुत पैसे दिए हैं। हमें डर है कि ममता बनर्जी इसे लटका ना दे, अटका ना दे, भटका ना दे, लेकिन मैं जानता हूं कि हाईवे के लिए जो पैसा दिया है अब वह न लटकेगा, न भटकेगा, न अटकेगा और हाईवे बनेगा, क्योंकि टीएमसी जा रही है और बीजेपी आ रही है। वहीं भाजपा नेता कैलाश विजयवर्गीय ने कहा कि मैं चुनाव आयोग से अपेक्षा करता हूं कि चुनाव शांतिपूर्ण हो। इसके लिए आप अतिरिक्त बल के साथ अतिरिक्त अधिकारियों की भी नियुक्ति करें ताकि लोग निर्भीक होकर मतदान कर सकें।
पश्चिम बंगाल भाजपा अध्यक्ष दिलीप घोष ने कहा कि हर बूथ में सेंट्रल फोर्स हो, तभी निष्पक्ष और शांतिपूर्ण चुनाव हो सकेगा। चुनाव आयोग भी इस दिशा में काम कर रहा है। भाजपा पूरी तरह तैयार है। संगठन नीचे तक मजबूत हुआ है। टीएमसी के बहुत से दिग्गज नेता भाजपा में शामिल हुए हैं और लोग भी आने वाले हैं। केंद्रीय मंत्री प्रहलाद सिंह पटेल ने पश्चिम बंगाल में आठ चरणों में होने वाले चुनाव पर कहा कि पिछली बार भी छह चरणों में चुनाव हुए थे। आठ चरणों में चुनाव होने के लिए अगर कोई जवाबदेह है तो टीएमसी और ममता जवाबदेह है। आम आदमी से पूछेंगे तो वो जश्न मना रहा होगा। भय और हिंसा से लोकतंत्र नहीं चलता। बंगाल से भाजपा सांसद बाबुल सुप्रियो ने चुनाव आयोग के कदम का स्वागत किया और कहा कि राज्य में बदलाव का समय आ गया है। असम के वरिष्ठ मंत्री और भाजपा नेता हिमंत बिस्व शर्मा ने चुनाव कार्यक्रम का स्वागत किया। उनके राज्य में 27 मार्च से तीन चरणों में चुनाव होंगे। बताते चले कि पांच राज्यों में विधानसभा चुनाव की तारीखों का ऐलान शुक्रवार को हो गया है। ये राज्य पश्चिम बंगाल, केरल, तमिलनाडु, असम और पुदुचेरी हैं। चुनाव शेड्यूल के मुताबिक अरब सागर से गंगा सागर तक बासठ दिन तक चुनाव चलेगा। पश्चिम बंगाल में सबसे ज्यादा आठ फेज में चुनाव होंगे। असम में तीन फेज में और बाकी तीनों राज्यों में सिंगल फेज में चुनाव होंगे। वोटिंग की शुरुआत पश्चिम बंगाल और असम से होगी। इन दोनों राज्यों में पहले फेज की वोटिंग 27 मार्च को होगी। पांचों राज्यों में वोटों की गिनती 2 मई को होगी। बंगाल में पहले फेज की अधिसूचना 2 मार्च को जारी होगी। देश में लेफ्ट के आखिरी गढ़ बने केरल में 140 सीटों पर चुनाव होने हैं। यहाँ लेफ्ट पार्टियों और कांग्रेस के गठबंधन की सरकार है। केंद्र शासित प्रदेश पुदुचेरी में 30 सीटें हैं। यहाँ विधानसभा में तीन नामित सदस्य होते हैं। यहाँ अब तक कांग्रेस गठबंधन वाली सरकार थी, लेकिन पिछले हफ्ते ही कई विधायकों ने कांग्रेस छोड़ दी। इससे सरकार अल्पमत में आ गई। सीएम नारायण स्वामी को इस्तीफा देना पड़ा। अभी यहाँ राष्ट्रपति शासन लागू है। पश्चिम बंगाल में आठ फेज में चुनाव होना तय हुआ है। आपको बता दें कि 27 मार्च को पहले चरण की वोटिंग होगी। चुनाव आयोग ने बताया कि पश्चिम बंगाल में एक लाख से ज्यादा मतदान केंद्रों पर वोट डाले जाएंगे। यहाँ आपको ये भी बता दें कि कोरोना को देखते हुए सभी राज्यों में मतदान केंद्र बढ़ाए गए हैं। इसके अलावा मतदान का समय भी एक घंटा बढ़ाया गया है। कोरोना को देखते हुए सभी चुनाव अधिकारियों का टीकाकरण भी किया जाएगा। बता दें कि एक अप्रैल को दूसरे फेज का मतदान, 6 अप्रैल को तीसरे फेज का मतदान, 10 अप्रैल को चौथे फेज का मतदान, 17 अप्रैल को पांचवें फेज का मतदान, 22 अप्रैल को छठे फेज का मतदान, 26 अप्रैल को सातवें फेज का मतदान और 29 अप्रैल को आखिरी आठवें फेज का मतदान होगा। मुख्य चुनाव आयुक्त सुनील अरोड़ा के मुताबिक पश्चिम बंगाल में 2016 में सतहत्तर हजार चार सौ तेरह चुनाव केंद्र थे।
जो अब एक लाख एक हजार नौ सौ सोलह होंगे। सभी सीटों के लिए वोटों की गिनती दो मई को होगी। बताया तो ये भी जा रहा है कि बंगाल में शांतिपूर्ण चुनाव संपन्न कराने के लिए केंद्रीय सुरक्षा बलों की 125 कंपनियों की तैनाती की जाएगी। बताते चले कि चुनाव आयोग की ओर से शुक्रवार को पांच राज्यों में विधानसभा चुनाव की तारीखों के ऐलान के बाद सियासी बयानबाजी तेज हो गई है। कुछ पार्टियों ने तो चुनाव कार्यक्रम को लेकर सवाल भी उठाए हैं। खैर कुछ भी हो, विधानसभा चुनाव को लेकर सियासी बयानबाजी एकदम से तेज हो गई।
ब्रेकिंग न्यूज रास बसेरा आपके लिए लेकर आए हैं खास मौका, वो भी हरियाणा सरकार की अफोर्डेबल हाउसिंग योजना के साथ, जिसके तहत आपको मिलेगी छह लाख रुपए तक की सुविधाओं के रूप में सब्सिडी, जैसे कि free parking, EDC, IDC free, club charges free और मेंटेनेंस फ्री और कोई हिडन चार्जेस भी नहीं।
तो आज ही बिना देर किए अपने सपनों का घर बुक करें।